तो चलिए आज बनाते हैं केसर बादाम और पिस्ता shrikhand. बहुत ही टेस्टी एक डेजर्ट भी है और धार्मिक महत्व भी है। एक छलनी ली, उसमें मलमल का कपड़ा लिया और कर्ड को सारी रात बांध के फ्रिज में रख दिया। ये देखिए योगर्ट जो हमारी hungcurd है वो तैयार है। इसको अच्छे से बीट करना है, बीटिंग बहुत बिल्कुल सॉफ्ट कर लेना है इसको। फोक से भी कर सकते हो आप, मैंने थोड़ा सा इसको एडिट करा हुआ है ताकि बहुत टाइम मैं आपको यही ना दिखाती रहूँ। और ये है पिसी हुई चीनी, इलायची पाउडर, फिर डाल के हम मिक्स करेंगे। आप टेस्ट करते रह सकते हो कि कितना मीठा हमने डाला है। इधर मैंने केसर वाला दूध तैयार करके रखा है। अगर आपकी hungcurd बहुत टाइट हो गई है तो आप थोड़ा सा दूध और मिला सकते हो। तो ये मैंने केसर घोल के दूध में रखा हुआ था, तो इस तरह से इसको चलाते जाइए और ऐड करते जाइए। फ्लफ़ी हो जाता है ये बहुत ज़्यादा। ये मैंने टेस्ट किया तो ठीक लग रहा है अभी मीठा, आप अपने अकॉर्डिंग मीठा डाल सकते हो क्योंकि दही कई बार ज़्यादा खट्टी होती है, कई बार कम। अब शिफ्ट करा सर्विंग के लिए एक बोल में और ऊपर से हमने बादाम पिस्ता केसर के साथ किया डेकोरेट। और इसको आप फ्रीज़ करके भी खा सकते हो, बहुत यम्मी लगता है। और अगर आपको मेरी वीडियो लगी है अच्छी तो please please like share and subscribe तो बनता है भाई।